Hey guys, welcome back to another video. आज की जॉब नोटिफिकेशन लेके आए हैं आईआईटी आईएसएम की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, Indian Institute of Technology Dhanbad की तरफ से आप सभी के लिए वैकेंसीज को आउट किया गया है। यहाँ पर नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए वैकेंसीज आउट की गई है, जिसमें असिस्टेंट इंजीनियर और जूनियर इंजीनियर की पोस्ट को रिलीज़ किया गया है। किस तरीके से आपको अप्लाई करना है, कौन कौन सी ब्रांच इसमें एलिजिबल रहने वाली है, क्या रहने वाला सिलेक्शन प्रोसीजर और कितनी सैलरी आपको यहाँ पर मिलने वाली है, हम डिटेल से बात करेंगे इस वीडियो में। तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों कि वीडियो को एंड तक जरूर देखिए ताकि आपको हर एक चीज़ समझ में आ जाए। इसी के साथ हम आज की वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, ये रहा इनका Official Notification. ये नोटिफिकेशन आईएसएम मतलब Indian School of Mines Dhanbad की तरफ से वैकेंसीज को आउट किया गया है। 24 जनवरी को ये नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया था। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि कौन-कौन सी वैकेंसीज आउट की गई है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि नेम ऑफ पोस्ट के बारे में। यहाँ पर हम देखेंगे सबसे पहले वैकेंसीज आउट की गई है डिप्यूटी सुपरिटेंडिंग इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए, जिसमें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज एक रखी गई है। अगेन यहाँ पर वैकेंसीज निकाली गई है असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर सिविल में, जिसमें नंबर ऑफ वैकेंसीज दो है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी से यहाँ पर जूनियर इंजीनियर सिविल और इलेक्ट्रिकल के लिए काफ़ी बढ़िया मौका है दोस्तों आपको यहाँ पर वैकेंसीज को लेने का। दोनों के लिए आपके यहाँ पर देख सकते हैं कि सिविल में एक वैकेंसी है, इलेक्ट्रिकल के लिए तीन वैकेंसी है। वैकेंसीज को कम देख के आप ऐसा ना करें दोस्तों कि आप अप्लाई ना करें, आपको अप्लाई ज़रूर से करना है। हम आगे बात कर लेते हैं यहाँ पर आपको कौन-कौन सा एजुकेशन क्वालिफिकेशन इन्होंने यहाँ पर मांगा है। देखिए दोस्तों, यदि आप डिप्टी सुपरिटेंडिंग इंजीनियरिंग के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यदि आपके पास बैचलर डिग्री है या आपके पास मास्टर डिग्री है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में और आपकी एज 45 ईयर्स से कम है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपके पास एटलीस्ट पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए यदि आपके पास मास्टर डिग्री है। यदि आपके पास बैचलर डिग्री है तो सात साल का एक्सपीरियंस इन्होंने मांगा है। आगे बात कर लेते हैं यहाँ पर कि डिजायरेबल कौन-कौन सा एक्सपीरियंस है, वो चीज़ आप यहाँ पर देख सकते हैं। और आप इस नोटिफिकेशन को जरूर डाउनलोड करें हमारे टेलीग्राम चैनल से। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना आप ना भूलें। देखिए दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के लिए। यहाँ पर आपकी मैक्सिमम एज फोर्टी ईयर्स रखी गई है। यदि आपके पास बैचलर डिग्री है या आपके पास डिप्लोमा है सिविल इंजीनियरिंग में मिनिमम 55% के साथ, तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पाँच साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर मांगा गया है बैचलर डिग्री के लिए। और यदि आपके पास डिप्लोमा है तो यहाँ पर आपके पास आठ साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका जो ग्रेड पे होने वाला है वो फोर्टी सिक्स हंड्रेड होने वाला है। देखिए दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए और जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए। दोनों के लिए यहाँ पर मैक्सिमम में थर्टी फाइव ईयर्स रखी गई है। यदि आपके पास डिप्लोमा है सिविल इंजीनियरिंग में या इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में मिनिमम 55% के साथ और आपके पास यहाँ पर एक्सपीरियंस है चार साल का, तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ग्रेड पे अट्ठाईस सौ का मिलने वाला है। कौन कौन सा डिजायरेबल एक्सपीरियंस है, यहाँ पर आपके पास ऑटोकैड याद होना चाहिए, कंप्यूटर का नॉलेज आपके पास होना चाहिए। इसके बाद जो सिविल के वर्क्स होते हैं या इलेक्ट्रिकल के वर्क्स होते हैं वो चीज़ आपके पास यहाँ पर एक्सपीरियंस के तौर पर देखी जाएगी। अब हम आगे बात कर लेते हैं कि यहाँ पर आपकी जो सिलेक्शन प्रोसीजर है किस तरीके से होने वाला है। देखिए दोस्तों, यदि आप डिप्टी सुपरिटेंडिंग इंजीनियरिंग के लिए अप्लाई करना चाहते हैं या असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका यहाँ पर स्टेप वन में रिटन टेस्ट होगा जो कि एट्टी मार्क्स का रहेगा। फिर होगा आपका कंप्यूटर अदर टेस्ट, वो होगा आपका यहाँ पर ट्वेंटी मार्क्स का। ठीक है दोस्तों, और यदि आप जूनियर इंजीनियर पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका यहाँ पर होने वाला है अलग तरीके से टेस्ट। यहाँ पर स्क्रीन टेस्ट होगा डेढ़ घंटे का, जो कि क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा, जिसमें आपका physics, chemistry, mathematics and general English आने वाले हैं ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव मार्क्स के। अब हम आगे बात कर लेते हैं, इन्होंने पूरा सिलेबस यहाँ पर प्रोवाइड किया हुआ है। आप एक बार इस नोटिफिकेशन को जरूर देखें, सिलेबस को जरूर से यहाँ पर देखें। यदि आप रिक्रूटमेंट टेस्ट के लिए जाना चाहते हैं तो आपको किसी भी प्रकार का टी ए डी यहाँ पर नहीं मिलने वाला है। और जो लास्ट डेट है ऑनलाइन एप्लीकेशन की वो ग्यारह मार्च यहाँ पर रखी गई है। आप यहाँ पर देख सकते हैं। आप इस नोटिफिकेशन को यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं, इन्होंने डायरेक्ट लिंक भी प्रोवाइड की हुई है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से आप मैंने आपको सारी चीज़ें यहाँ पर बता दी है। यदि आपको किसी प्रकार का कोई डाउट लगता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें, वहाँ पर आपको हमारे प्रीवियस लेटेस्ट वीडियो की सभी लिंक्स मिल जाएगी। आप एक बार उनको भी जाकर जरूर से देखिए। आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को जरूर लाइक करें। अपने फ्रेंड के साथ शेयर नहीं किया है तो उनके साथ भी शेयर कीजिए। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भूल गए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को हिट कर लीजिए, इससे सभी नोटिफिकेशन आपके पास टाइम से पहुंच जाएगी। अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching.